यहां एक हैना सेर की डर से अपने बच्चे की रच्छ करते हुए सोई हुई होती है दुसरी तरह पेक सेर हैना के बच्चे को देखकर सिकार करने की मकसद से आता है तबी सेर बच्चे को बिल के अंदर गुषते हुए देखकर दोड़ते हुए आता है ककली हैना सेर के मुँझ से बच्चे को बचाने के लिए हिमत भी नहीं होती है हैना के बच्चे को खाने के लिए कसम खा कर अपने दो पंजे से मिट्टी तेज गती से भाहर फैकना सुरू कर देता है अपना मुंडी गुशने लग गड़ा खुत कर गुश जाता है और हैना के बच्चे को जबडों से पकड़ कर बाहर निकाल लेता है अभी हैना सेर के मुँ में अपने बच्चे को देख लेती है जहां सेर उस मासुम बच्चे को काटने और दोबजने लग जाता है हैना अपने बच्चे को बचाने के लिए अपने साथी हैना के जूंड को बुला कर लाती है सारे हैना के जूंड मिलकर सेर को पीछे से खिशने लग जाते हैं जहां सेरे हैना को पकड़ कर काटने और दोबजने लग जाता है उसी समय और एक सेर आकर बच्चे को काटने की कोशिस करता है तिन सेर के बिच फसा हैना का बच्चा किसी तरो अपना जन बचा कर वहां से भाग कर एक पेड़ के नीचे छूप जाता है कभी एक सेर बच्चे को छोड़कर हाइना को काटने के लिए दोड़ती हुए जाता है उसी समय उस सेर को सारे हाइना के जुण नाकर सेर को बुरी तरह से काटते हुए परिसान करने लग जाता है ज्यादा पानी रहने की बज़े से हाइना के जुन अंदर तक नहीं घुस पाते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस गरीब को जरूर सपोर्ट कीजेगा जो आपको एक सेकें नहीं लगेगा